हेलो फ्रेंड तो आज मैं आप लोगों के साथ आटे और आलू की ऐसे नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे ना तो आपने कभी बनाया होगा और ना ही खाया होगा। इतनी ज़्यादा आसान और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी है। तो चलिए फ्रेंड, देरी ना करते हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक आलू लिया था और उसे ग्रेट कर लिया है। और उसके बाद क्या करना है ना कि यहाँ पे हमने स्वाद के अनुसार नमक डाला है। उसके साथ ही इसमें जाएगा थोड़े से रेड चिली पाउडर। उसके साथ ही इसमें जाएगा थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को डालने के बाद ना आप इसमें एक तड़का लगा लेते हैं और तड़का भी डालने के बाद ना अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड, एक बार आप लोग इस तरह से स्टफिंग बनाकर देखना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इससे आप पराठे भी बना सकते हो। तो स्टफिंग को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो मिक्स तो स्टफिंग हमारा रेडी है। तो अब इसे रख देते हैं साइड में थोड़ी देर के लिए और अब चलते हैं ना दूसरी तरफ़। तो दूसरी तरफ़ हमने यहाँ पे ना, यहाँ पे गुथा हुआ आटा लिया था। ये गुथा हुआ आटा है और इसको क्या करना है ना कि अब इस आटे को हमें लेना है और उसके बाद ना इसे ऐसे करके ले मतलब इसे लेना है और उसके बाद इसे मसल लेना है थोड़ा सा, ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। आप चाहो तो आप आटा मतलब गूँथ भी मतलब आटा रेडी भी कर सकते हो, पर हमें ऑलरेडी था तो इसलिए मैंने नहीं किया। तो अब इसे दो भागों में डिवाइड करना है और एक भागों को ना ऐसे लोई तैयार कर लेना है। और तैयार करने के बाद ना अब क्या करना है ना कि इसे हमें बेल करना, एक बड़ी सी रोटी तैयार करना है। तो रोटी ज़्यादा बड़ी तैयार करें तो हमने एक बड़ी सी रोटी तैयार कर लिया है और तैयार करने के बाद ये रोटी ना ही ज़्यादा मोटी है और ना ही ज़्यादा पतली है। तो अब क्या करना है ना कि एक चाकू लेना है और चाकू लेने के बाद ना इसके साइड साइड कॉर्नर से ना हमको ऐसे एक्स्ट्रा मतलब निकाल देना है। फिर मतलब चारों साइड से ना ऐसे कट करके इसे चर मतलब इसको एक अच्छा सा शेप दे देना है, ट्रायंगल शेप जैसे होता है ना वैसे। तो हमने चारों तरफ़ से इसे कट कर लिया है और जो एक्स्ट्रा मतलब वो आटा है ना उसे दूसरी बार रोटी में हमें यूज कर लेना। तो हमने इसे कट करके रेडी कर लिया है और फिर से क्या करना है कि फिर से चाकू लेना है और फिर से इसे तीन भागों में डिवाइड करना है, मतलब लंबे लंबे में कट करना है।
तो ऐसे हमने तीन भागों में ना इसे कट करके रेडी कर लिया है। तो फिर से अब क्या करना है ना, अब इसे बीच से ना ऐसे कट लगाना है। तो बिल्कुल आराम से ऐसे कट लगा लेना है। तो हमने यहाँ पे इसको अच्छी तरह से कट लगा के रेडी कर लिया है। तो अब क्या करना है ना, जो हमने स्टफिंग तैयार किया था ना उसे लेना है और उसे ऐसे छोटे छोटे से रोल्स बनाकर ना अब इसके ऐसे बीच में ऐसे करके रख देना है। तो सारे में ऐसे स्टफिंग रेडी मतलब रख दिया है। और रखने के बाद अब क्या करना है कि अब एक को लेना है और लेने के बाद ना अब इसे ऐसे करके रोल कर लेना है। बहुत इजी है और थोड़ा ऐसे करके रोल करने से नहीं अच्छी तरह से चिपक जाता है। तो एक को तो ऐसे कर लेने से एक को हमने रोल तैयार कर लिया है। फिर दूसरी को भी ऐसे ऐसे ही करना है, ऐसे उठाना है और सेम इसे ऐसे रोल कर देना है। बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी। तो दूसरा भी बहुत ही आसानी से बन गया। तो चलिए हम लोग ना सारे को ऐसे ही बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो सारे रोल्स ना हमने उसे करके बना के रेडी कर लिया है। अब क्या करना है ना कि अब हमें एक चम्मच लेना है, जैसे फोक चम्मच होता है ना, कांटा चम्मच, वो लेना है और उसको लेने के बाद ऐसे ना इसमें ऐसे एक डिज़ाइन बना देना है। बहुत ही इजी नाश्ता है फ्रेंड, आप लोग ज़रूर ट्राई करने। तो इसे हमने एक डिज़ाइन बना दिया है और डिज़ाइन बनाने के बाद अब क्या करना है ना कि अब इसमें चम्मच का जो पीछे साइड का होता है ना उसे लेना है और ऐसे करके ऐसे इसे दबा देना है ताकि एक बहुत प्यारा सा डिज़ाइन बन के रेडी हो जाए। तो दोनों तरफ से ऐसे ही करके एक डिज़ाइन बना लेना है। तो ये बिल्कुल अच्छा तरह से बन चुका है। तो अब क्या करना है कि अब वो चम्मच है ना, चम्मच को ऐसे लेना है और इसके ऊपर से भी थोड़ा सा ऐसे ऐसे करके कर देना है ताकि ये बिल्कुल अच्छा सा डिज़ाइन बन जाए। तो एक को बना लिया है, तो चलो दूसरा भी सेम है, वैसे ही रिपीट करना है। तो फ्रेंड अगर आप लोगों को ना हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन है ना उसे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन ना आप लोगों को मिलती रहे। तो सेम वही प्रोसेस है, तो ऐसे करके दोनों साइड में ऐसे कर लेना है, चम्मच के जो पीछे साइड का होता है ना वैसे करके ऐसे कर लेना है। और उसके बाद इसके ऊपर में थोड़ा सा ऐसे एक डिज़ाइन बना देना है। तो दूसरा भी रेडी हो चुका है। तो सारे नाश्ते को हमने ऐसे बनाकर रेडी कर लिया है। आप चाहो तो आप इसे ऑयल में फ्राई भी कर सकते हो, बट हम इसे ऑयल में फ्राई नहीं करेंगे। आज हम इसे मतलब ना नो ऑयल के बराबर नाश्ता बनाएंगे। तो दूसरी तरफ हमने यहाँ पे एक गिलास पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, वो गर्म हो चुका। तो उसमें एक चम्मच कुकिंग ऑयल डालना है, उसके साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डालना है और एक एक करके सारे नाश्ते को इसमें डाल देना है और इसे पकने देना है जब तक एक या दो उबाल अच्छी तरह से ना आ जाए।
तो एक से दो बार अच्छी तरह से मतलब मतलब एक से दो मिनट तक अच्छी तरह से पकने के बाद ना अच्छी तरह से ये पक चुका है। तो अब इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। और प्लेट में निकालने के बाद ना आप इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तो दूसरी तरफ हमने एक पैन रखा है, उसमें एक चम्मच ऑयल डाला है। उसके साथ यहाँ पे एक छोटे साइज़ का टमाटर था, उसे हमने पीस लिया था, उसे भी डाल देना है। उसे डालने के बाद ना अब यहाँ पे थोड़े से रेड चिल्ली पाउडर डालना है, थोड़े से मैगी मसाला पाउडर डालना है। अब इन सभी चीज़ों को डालने के बाद इसे एक से दो मिनट तक इसे पका लेना है। और पकाने के बाद जो हमने वो नाश्ता तैयार किया था ना उबाल के, उसे डालना है। अब इसे डालने के बाद हम इसे चलाते हुए एक से दो मिनट तक पकाना है। और हमें नमक का यूज़ नहीं किया है, ऑलरेडी हमने स्टफिंग में और उसको बॉईल करने में भी नमक का यूज किया था, इसलिए हमें नमक का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। अब इसे एक से दो मिनट के पकने के बाद ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब हमें इसे क्या करना है, निकाल लेना। तो फ्रेंड अगर आप लोगों को ना हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।